कहानी की शुरू में हमें रात दिखाई गई है जहां पर एक घर में एक लड़का किसी से बचने की कोशिश कर रहा होता है उस लड़की की आस पास बहुत सारा खून था, डेड बॉडिस थी क्यूंकि किसी ने उस लड़के की फैमली को मार डाला था और वो लड़का सिर्फ अकेला ही जिन्दा था अब उसके हाथ में गन थी और वो भी उस किलर से बचने के लिए चुप रहा था इसलिए उस किलर से बचते हुए वो बैट के नीचे चुप जाता है उस लड़के को अपने पास ही बहुत बड़े बड़े नेल्स वाला हाथ दिखाई दीता है और तबी उस बैट को कोई उठा कर फैंक देता है जिसकी नीचे वो लड़का चुपा हुआ था असल में वहाँ पर किलर था और वो उस लड़के को भी मार ढालता है फिर सीनेक लड़की पर शिफ्ट हो जाता है जिसका नाम चारली होता है चारली ये घर में अपनी मदर के साथ रहता था चारली की मदर को अपने नियू नेबर पर बहुत गुसा आ रहा था क्योंकि उसने अपने घर का सारा गार्विज बाहिर उन लोगों के घर के सामने रखा हुआ था इतनी ही दिर में वहाँ पर चारली की फीमिल फ्रेंड आ जाती है फिर वो लोग मिल कर कॉलिज चले जाते हैं कॉलिज में चारली नौटिस करता है कि पिछले कुछ दिनों से उसका एक फ्रेंड एपसेंट है इसलिए चारली अपने दूसरे फ्रेंड से इस बारे में डिसकस करता है जिस पर चार्ली का friend कहता है कि मुझे तो लगता है कि शायद उसे कुछ ना कुछ हो गया है तो इसलिए हमें अपने friend को ढूणना चाहिए जिस पर चार्ली कहता है कि college of होने की बाद हम दोनों मिलकर उसे ढूणने जाएंगे पिर चारली की मदर अपने उसे न्यू नेबर से बात कर रही होती है इस न्यू नेबर का नाम जेरी था पिर चारली की मदर जेरी को अपने बेटे और उसकी फ्रेंड से इंट्रोड्यूस करवाती है सब लोग एक दूसरे से काफी अच्छे से बात कर रहे थे चारली की मदर को जैरी एक अच्छे दिल का इंसान लगा इसके बाद जैरी वहाँ से चला जाता है उसके जाने की बाद चारली की मदर कहती है कि मुझे तो हैरत हो रही है कि इसने आज तक शादी क्यों नहीं की इस बात पर वो लोग हसने लगते हैं चारली और उसका फ्रेंड अपने मिसिंग फ्रेंड को डूरने के लिए चले जाते हैं और उसका मुबाइल भी पिछले कुछ दिनों से बंद ही आ रहा था इसलिए वो दोनों अपने फ्रेंड के घर पर चले जाते हैं लेकिन वहाँ जाकर उन्हें कोई भी नहीं मिलता इसलिए वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं चारली का फ्रेंड अपने घर जा रहा था कि तबी रास्ते में उसे एक लड़का मिलता है जो कि उसे हमेशा ही तंग करता रहता था इसी वज़े से चारली का फ्रेंड उसे बचने के लिए जैरी के घर में गुस जाता है वो वहाँ से भागते हुए टेरिस पर चला जाता है और फिर जैरी की घर के स्विमिंग पूल में गिर जाता है तब ही वहाँ पर जैरी आ जाता है जिस पर चारली का फ्रेंड उससे हेल्प मांगता है कि मुझे बाहर निकाल दीजिए तब जैरी ऐसा ही करता है और वो भी स्विमिंग पूल में आ जाता है लेकिन जैरी अचानक ही वेंपायर बन जाता है और चारली की फ्रेंड को काट कर उसका सारा खोन पी रेता है और उसे मार डालता है फिर चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड साथ होते हैं तब ही चारली नौटिस करता है कि जारी की घर में उसकी एक फीमिल फ्रेंड आई हुई है चारली अपनी female friend को बताता है कि मुझे जारी थोड़ा ठीक नहीं लगता इसलिए वो जारी पर नज़र रखता है फिर अगले दिन जारी अकेला ही अपने घर से बाहर आता है उसके साथ उसकी friend नहीं थी इसी वज़े से चारली को जारी पर शक होता है और वो उसकी घर में घुस जाता है चारली जारी की friend को डून रहा होता है कि तब यचानक उसे वहाँ पर एक secret room मिल जाता है वो जब उस room को चेक करता है तब जारी की female friend वहीं पर होती है वो room lock था लेकिन फिर भी चारली उस लड़की को बाहर निकालने की कोशिश करता है और तब यचानक से उसी किसी की आवाज सुनाई देती है इसलिए चारली जल्दी से चुप जाता है और तब यवहाँ पर जैरी आ जाता है जो उस room को open करके अपनी friend के पास जाता है जहां पर वो अपनी friend का खून चूस कर उसे मार डालता है और ये सब कुछ चारली अपनी आँखों से देख चुका था इसलिए वो डर गया था क्योंकि वेंपायर्स के बारे में उसने सिर्फ books में ही पड़ा था लेकिन आज तो उसके सामने एक वेंपायर खड़ा हुआ है जो कि उसका neighbor है चारली घहरा कर अपनी मदर को कहता है कि प्लीज जैरी से दूर रहे क्योंकि वो एक अच्छा इंसान नहीं है अब हलांके चारली अपनी मदर को जैरी की reality बताना चाहता था कि वो एक वेंपायर है लेकिन अब क्योंकि जैरी के खिलाफ कोई सबूत भी नहीं था इसलिए उसे पता था कि मेरी मदर मेरी बात पर येकिन नहीं करेगी फिर चारली ठींकिंग करता है कि जैरी को आखिर कैसे रोका जाए कैसे मारा जाए उसे तब ही चारली एक आदमे की डिटेल्स पढ़ता है जो कि एक वेंपायर हैंटर था इसलिए चारली उसे टाइम लेकर मिलने चला जाता है इस वेंपायर हैंटर का नाम पीटर था जो कि एक काफी फेमस वेंपायर हैंटर था चारली को उस पर बिलीफ था कि वो उसकी हेल्प जरूर करेगा जिससे वो जैरी को मार डालेगा चारली उस वेंपायर हंटर यानि पीटर को सारी बात बता देता है चारली बताता है कि उस वेंपायर ने मेरी आँखों के सामने एक लड़की का खुन चूस कर उसे मार डाला लेकिन पीटर ये सारी बात को सिर्फ मजाग समझ रहा था और वो चारली को कहता है कि जाओ तुम घर चले जाओ पीटर को ये सारे बात सिर्फ एक बनी बनाई कहानी लग रही थी और कुछ भी नहीं लेकिन साथ साथ पीटर चारली को एक बात भी बताता है कि तुम ने इस बात पर जरूर अमल करना है और वो ये कि अगर वो आदमी सच में एक विमपायर है तो उसे कबे भी अपने घर आने के लिए इनवाइट मत करना क्योंकि विमपायर्स किसी के भी परमेशन के बगार उसके घर में जा नहीं सकते लेकिन जेरी तो वक्त गुजरने के साथ साथ और ज्यादा खतरनाग बनता जा रहा था वो एक एक करके सबको अपना शिकार बनाता जा रहा था और अपने खुन की प्यास बुजा रहा था और वो दो फ्रेंड्स को भी बड़ी बेरहमी से मार डालता है टाइम गुजरने के साथ साथ वो वंपायर्स का डर लोगों में बिठाता जा रहा था फिर चारली का बदलता हुआ बिहेवियर देखकर उसकी फीमेल फ्रेंड उसके घर पर आती है तब ही घर के बाहिर जैरी आ जाता है और उनके घर का दर्वाज़ा बन था जैरी चारली की मदर को कहता है कि मुझे अंदर आने के लिए इन्वाइट केजिए जिस पर चारली अपनी मदर को कहता है कि नहीं आप ऐसा नहीं करेंगी इसलिए चारली की मदर जियरी को वहां से जाने के लिए गहती है और तब जियरी बगार माइंड किये वहां से चला जाता है लेकिन तब ही वो चारली की घर की गार्डन में जाता है वहां जाकर वो जमीन को खोदने लगता है जहां से वो गैस की पाइप निकाल कर उसे काट देता है जिससे वहाँ पर गैस लीक होने लगती है और जैरी लाइटर से वहाँ पर आग लगा देता है जिससे वहाँ पर ब्लास्ट होता है और चारले का घर जल जाता है लेकिन फिर भी वो तीनों किसी तरह बच जाते हैं तब वो दिखते हैं कि जैरी बाहिर आकर कह रहा है कि अब तो तुम लोगों का घर ही नहीं रहा तो मुझे इंविटेशन देने की जरूरत भी नहीं है और मैं इंविटेशन तुम से लेना भी नहीं चाता फिर वो तिनों गाड़ी में बैट कर वहाँ से भाग जाते हैं लेकिन इतनी असानी से जैरी उनके जान छोड़ने वाला नहीं था इसलिए वो भी अपने गाड़ी में बैट कर उनका पीछा करता है लेकिन तभी एक दूसरी गाड़ी चारली की गाड़ी से टकरा जाती है वो लोग अपने आसपास देखते हैं लेकिन जेरी उन्हें कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा था फिर वो दूसरी गाड़ी वाला आदमी अपने गाड़ी से बाहिर आता है लेकिन तबी जेरी उस गाड़ी के नेचे से बाहिर आ जाता है और अब तो वो अपने वेंपायर रूप में भी आ गया था और वो उस आदमी की तरह बढ़ रहा था तब वो आदमी अपने गाड़ी में चला जाता है लेकिन जैरी उसे गाड़ी से बाहर निकाल देता है और वो उसे काट कर उसका खून जूस लेता है और उसे मार डालता है और अब जैरी चारली की तरफ आगे बढ़ रहा था तब जैरी जैरी को एक क्रॉस देखा कर डराने की कोशिश करता है लेकिन जेरी को उससे जरा भी फरक नहीं पड़ता और वो उस क्रोस को ही जला देता है फिर वो जैसे ही चारली को मारने के लिए आगे बढ़ता है तब चारली की मदर एक बड़े लकड़ी उसमें गुसा देती है जिससे जैरी तड़ अपने लगता है लेकिन चारली जानता था कि थोड़ी दिर तक वो दुबारा से अपने असली हलत में आ जाएगा इसलिए वो तीनों जल्दी से अपने गाड़े में बैट कर वहां से निकल जाते हैं ये सब कुछ होने की बाद चारली उस वेंपायर हंटर पीटर से मिलने आता है तब पीटर चारली से सोरी बोलता है कि पहले मैंने तुम्हारी बात पर विलीफ नहीं किया था पीटर बताता है कि काफी सधियों से वेंपायर पे इस दुनिया में पाए जाते हैं और ये वेंपायर सारे इंसानों को अपने जैसा ही बनाना चाहते हैं तभी पीटर को किसी की कॉल आती है कि आपके लिए एक पार्सल आया है और वो अंदर आना चाहता है इसलिए पीटर उसे अंदर आने की पर्मेशन दे देता है वो लोग सोच रहे होते हैं कि इतनी रात को पार्सल कौन लेकर आया होगा लेकिन तबी वहाँ पर चारली का फ्रेंड आ जाता है जिसे जेरी एक विंपायर बना चुका था उसे देखकर पेटर डर जाता है और वो एक रूम में जा कर खुद को बंद कर लेता है तब चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड अपने जान बचाने के लिए वहाँ से भागने लगते हैं और चारली का वो विंपायर फ्रेंड उनके पीछे पढ़ जाता है तब चारली अपनी फीमिल फ्रेंड को वहाँ से भागने के लिए कहता है और अपने विम्पायर फ्रेंड को अपने पीछे लगा लेता है इसलिए चारली की फीमिल फ्रेंड वहां से भाग जाती है और यहां पर चारली और उसकी फीमिल फ्रेंड एक दूसरे से अलग-अलग हो गए थे और तबी चारली की फीमिल फ्रेंड के सामने जैरी आ जाता है तबी चारली की फीमिल फ्रेंड देखती है कि वहाँ पर हॉली वाटर पड़ा है इसलिए वो उस हॉली वाटर को जैरी की फेस पर फैक देती है जिससे जैरी का फेस जलने लगता है और चारली की फ्रेंड वहाँ से भाग जाती है मीन वाइल चारली का वेंपायर फ्रेंड उसे नीचे गिरा देता है और वो चारली को काट कर बस उसका खुन पीने ही वाला था कि तबी चारली की female friend आकर उस पर attack कर देती है जिससे चारली का वो vampire friend गिर जाता है चारली की friend उसे कहते है कि देखो चारली तुम्हारा friend अब एक vampire बन गया है तो प्लीज उसे मार दो वरना वो हमारे लिए खत्रा बन जाएगा और चारली ऐसा ही करता है वो एक नोकदार लकड़ी को अपने friend के दिल के आर पार कर देता है जिससे चारली का friend जल कर वहीं पर ही मर जाता है इसके बाद चारली और उसकी female friend वहां से भाग जाते हैं तबी वो दुनों क्लब की एक party में चले जाते हैं जहांपर बहुत सारे लोग थे और तबी उनका पीछा करते हुए जहरी भी वहां पर आ जाता है अब क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा लोग थे इसलिए चारली और उसकी female friend एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं और फिर जहरी चारली की female friend को पकड़ लेता है लेकिन इससे पहले के चारली अपनी friend को बचा पाता जहरी उसे काट कर उसका खून पी लेता है ये देखकर चारली को काफी अफसोस होता है लेकिन अब क्योंकि उसे अपने जान बचानी थी इसलिए वो वहां से भाग जाता है इसके बाद चारली पीटर के पास आ जाता है और वो उसे कहता है कि तुम बुजदिल हो तुम कोई बहादूर नहीं हो तुम डर्फोक हो ना ही तुम कोई vampire hunter हो और मेरी vampire friend से बचने के लिए तुम एक room में जाकर छुपके और हमी मरने के लिए छोड़ दिया लेकिन फिर बाद में चारली कहता है कि चलो कोई बात ने छोड़ो इस बात को लेकिन अभी तुमारे पास time है उसे जलाना पड़ेगा जिससे वो कमजोर हो जाएगा और बाद में एक नोकदर लकड़ी को उसके दिल के आर पार कर देंगे जिससे वो मर जाएगा और जैसे ही जैरी मरेगा वो सारे लोग बच जाएगे जिससे उसने वेंपार बनाने के लिए जिन्दा रखा हुआ है इसका मतलब ये था कि चार्ली की फीमिल फ्रेंड अभी बच सकती थी चार्ली कहता है कि चाहिए कुछ भी हो जाए मैं तो जैरी को नहीं छोड़ने वाला मैं उसे जला दूंगा तुम देखना लेकिन रही बात नोकदर लकड़ी को उसके दिल के आरपर करने के ये काम तुम करोगे अब क्यूंके पीटर जानता था कि चार्ली अकेला तो ऐसा नहीं कर सकता इसलिए वो चार्ली की हेल्प करने के लिए तयार हो जाता है पिर अगले दिन चार्ली सारे जरूरी हतियार और टोल्स लेकर जारी के घर पर आ जाता है और उसके साथ पीटर भी आ गया था अपने सारे जरूरी हतियार लेकर लेकिन तबी उन दोनों को चार्ली की फीमिल फ्रेंड की आवास सुनाई देती है तब वो दोनों उस आवास को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते है वो लोग एक बेस्मेंट में आ जाते हैं जहां पर काफी अंदेरा था लेकिन तबी वहाँ पर जैरी आ कर पीटर पर अटैक कर देता है यहां पर पीटर और चार्ली एक दूसरे से अलग हो गए थे और तबी जैरी अपना थोड़ा सा खोन वहाँ पर गिराता है जिससे उसके सारी वेंपायर्स आर्मी जिन्दा हो जाती है और वो जमीन से बाहिर आने लगते हैं अब पीटर वहाँ पर पूरी तरह पस चुका था चार्ली को अपनी फीमिल फ्रेंड मिल जाती है जो कि बिल्कुल ठीक थी लेकिन चार्ली जैसे ही अपनी फीमिल फ्रेंड के पास जाता है वो एक वेंपायर बन जाती है और चार्ली पर अटैक कर देती है तब चारली एक नोगदार लगड़ी अपनी female friend में घुसा देता है लेकिन इसकी बवजूत भी वो नहीं मरती क्योंकि चारली ने वो नोगदार लगड़ी उसके दिल की आरपर नहीं की थी बलकि उसकी body में की थी इसके बाद चारली पीटर को बचाने जाता है लेकिन तब तक वो वंपायर्स पीटर को काट चुके थी तब चारली फ्लोर पर गोली चलाता है जिससे वहाँ पर sunlight आ जाती है जिससे वो वंपायर्स जलने लगते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं पीटर अभी जिन्दा था लेकिन वो काफी injured था इतनी ही दिर में वहाँ पर जैरी आ जाता है जो कहता है Welcome to Fright Night तुमने क्या सोचा था कि तुम यहाँ पर आओगे और लकडी को आरपार करके इतनी असानी से मुझे मार दोगे तब ही चारली को रिलाइज होता है कि जैरी एक वंपायर है इसलिए वो भी सैनलाइट से डरता है इतनी ही दिर में वहाँ पर चारली की फीमिल फ्रेंड भी आ जाती है तब जैरी चारली को बताता है कि कुछ देर तक तुमारी फीमिल फ्रेंड भी पूरी तरह वंपायर बन जाएगी और एक हुक के जरिये खुद को मजबूती से जैरी के साथ बांध लेता है और अब जैरी की पूरी बोड़ी पर आग भैलने लगी थी उनके प्लैन की मताबिकि उसे पहले जलाना था तब जैरी खुद को काफी अजाद करने की कोशिश करता है लेकिन वो इसमें काम्याब नहीं हो पाता तब ही पीटर अपने पास पड़ी हुई गन से छट पर शूट करता है जिससे वो सारे छट गिरने लगती है और सूरज की रोशनी उस रों में चारों तरफ पहल जाती है अब जैरी सूरज की रोशनी से बुरी तरह से जलने लगता है तब ही पीटर अपने पास रखे हुई नोकदार लगड़ी चारली को देता है अब जलने की वज़े से जैरी का दिल साफ साफ नजर आ रहा था और चारली उस नोकदार लगड़ी को जैरी के दिल में गुसा देता है जिससे जैरी जलते जलते डस्ट में बदल जाता है और देखते ही देखते वो मढ़ जाता है जो अभी तक वेंपायर नहीं बने थी यानि जेरी को मार कर चार्ली ने पीटर और अपनी दोनों फ्रेंड्स को भी बचा लिया था और जेरी की खात्मे की साथ ही इस मूवी का भी यहीं पर दियांड हो जाता है थेंक्यू फर वाचिंग